So hello student, welcome back to I smart study point. तो सब कुछ छोड़िए, आ जाइए question पे। देखिए question है हमारा class tenth exercise 3.4, sorry 8.4 है ये हमारा 8.4, ठीक है। 8.4 का एक्सरसाइज से वेरी इंपॉर्टेंट question लेकर आए हैं इस बार बोर्ड एग्जाम को देखते हुए, क्योंकि बोर्ड एग्जाम बहुत नज़दीक है और ये question बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। आप प्रीवियस ईयर के पेपर उठा के दीजिएगा, ये question आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा पेपर में, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो देखिए ये हमारी लेफ्ट हैंड साइड है, इससे हमें सिद्ध करना है sec A plus tan A, ये हमें प्रूफ करना है, ठीक है, ये हमें प्रूफ करना है। तो देखिए इसे हम बताने वाले हैं। और यदि आप टेंथ के सभी वीडियो देखना चाहते हैं क्लास टेंथ, तो हमने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। और यदि ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर नए आए हो तो आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए जब वीडियो पसंद आए तब आप सब्सक्राइब करिएगा। उम्मीद करते हैं ये वीडियो के, सॉरी, इस चैप्टर के सारे फॉर्मूले आपको याद होंगे। अगर याद नहीं है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, एक फॉर्मूले की वीडियो हम अलग से लेकर आएंगे। चलिए इसको करते हैं। सबसे पहले इसमें करना क्या है, देखिए कुछ नहीं करना, ये हमारी लेफ्ट हैंड साइड है, ये जो है इसको हम ले लेते हैं, ठीक है। देखिए इसमें करना क्या है, सब कुछ आप इसको ऐसे रखिए, one plus sine A upon one minus sine A into one plus sine A से गुणा कीजिए और वन प्लस साइन ए से इसमें भाग कर दीजिए, या कहें तो इसका परिमेयकरण कर दीजिए, ठीक है। ये हमारा हो चुका है क्योंकि इसमें हम ये कर सकते हैं ना। तो अब आपको देखिए वन प्लस साइन ए से वन प्लस साइन ए कटेगा तो एक आएगा, और एक से मल्टीप्लाई होगा तो वही आ जाएगा, तो हम ये कर सकते हैं इसमें। उसके बाद देखिए क्या करना है कि ये दोनों सेम है तो ये ऊपर जाएगा वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर, ठीक है, और इसके अपॉन में क्या हो जाएगा वन माइनस साइन ए और वन प्लस साइन ए। इतना ही क्लियर है। अब देखिए एक फॉर्मूला लिखाया था हमने एक दिन कि ए प्लस बी और ए माइनस बी, या फिर A minus B A plus B, गुणा में होता है तो आगे पीछे हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ये फॉर्मूला हमने आपको लिखाया था, याद नहीं तो आप इसको यहाँ से याद कर सकते हैं। चलिए इसको बताते हैं। अब देखिए इसमें आगे कर दीजिए सॉल्व इसको, आगे क्या हो जाएगा। अब देखिए ऊपर वाला तो आप ऐसे रखिए, ठीक है, ऊपर वाले क्या है वन प्लस साइन ए इसका होल स्क्वायर अपॉन, यहाँ देखिए A minus B A plus B, देखिए ए और बी सेम होने चाहिए, अलग अलग नहीं कि यहाँ पे एक है ए और यहाँ पे पाँच हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। देखिए ए यहाँ पे ए एक है और यहाँ पर भी ए एक है, यहाँ पे बी साइन ए है, साइन ए है, तो A minus B A plus B क्या होता है, ए का स्क्वायर यानी एक का स्क्वायर और माइनस बी का स्क्वायर यानी कि साइन का स्क्वायर और ए, ठीक है, इतना क्लियर है। इसको एक लाइन और आगे कर देते हैं, ठीक है। तो देखिए क्या हो जाएगा, आप नीचे को सॉल्व करिएगा, वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर upon one minus sine square A, क्योंकि एक का स्क्वायर एक और वन साइन स्क्वायर ए का तो साइन स्क्वायर ए। अब एक फॉर्मूला और जानते हैं कि क्या one minus sine square A equal to क्या होता है, कॉस स्क्वायर ए, ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला होता है। अब देखिए रूट ये तो हमारा ऊपर वाला ऐसे ही रहेगा, वन प्लस साइन ए इसका होल स्क्वायर अपॉन नीचे वाला one minus sine square is equal to cos square. अब देखिए ये भी स्क्वायर में ये भी स्क्वायर में, क्लियर है, आप नीचे को करिएगा सॉल्व, ठीक है, one plus sine A upon cos A, ठीक है। अब देखिए क्योंकि इसका भी स्क्वायर है इसका भी स्क्वायर है, तो हम इसका टोटल का होल स्क्वायर लगा देते हैं, ठीक है। अब ये इसका भी स्क्वायर है और इसका भी स्क्वायर है। अब स्क्वायर जब होता है टोटल का तो हमारा रूट हट जाता है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए हम रूट हटा देते हैं तो क्या बचेगा, one plus sine A upon cos A, इतना बचेगा हमारा। जब हमारा स्क्वायर लगा हुआ होता है टोटल का तो जो रूट अगर उसके ऊपर है तो रूट हमारा वहाँ से हट जाता है, इतना आपको पता होना चाहिए। अभी जो कॉस ए है ये इस टोटल के बट्टे में है तो ये वन के अपॉन में भी होगा, यानी कॉस ए प्लस साइन के अपॉन में भी होगा, यानी कि sine A upon cos A. अब देखिए अगर आप फॉर्मूले जानते हैं तो अच्छी बात है, नहीं जानते तो यहाँ से देख लीजिए कि क्या होता है, one upon cos A is equal to होता है सेक ए, ठीक है, और sine A upon cos A is equal to होता है टेन ए। क्लियर है इतने, ये फॉर्मूले आपको पता होना चाहिए। यदि फॉर्मूले याद नहीं है आपको तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, एक वीडियो हम लेकर आएंगे, ठीक है। तो वन अपॉन कॉस ए कितना हो जाएगा, सेक ए प्लस ये आ गया sine upon cos A tan A. तो गाइज ये हमारी आ चुकी है राइट हैंड साइड, जो कि हमें प्रूफ करना था। ऊपर देख लीजिए आप, ये देखिए sec A plus tan A, clear है। अ, ये आप मत देखिएगा, ये आपको नज़र पड़ गई होगी इस पर, ये हम बीएससी थर्ड ईयर का आइए, आप मत देखिएगा उसको, हम बीएससी थर्ड ईयर में हैं, ठीक है, तो उसको मत देखिएगा आप, ठीक है। इतना आपको उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ चुका होगा। यदि आपको ये क्वेश्चन पसंद आया है, वीडियो भी पसंद आए तो अब तो आप लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, चैनल पर नया आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यदि आपका कोई भी क्वेश्चन है, कहीं पर भी कोई भी एक्सरसाइज डाउट है क्लास टेंथ, चाहे साइंस हो या मैथ हो, तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आपको वीडियो के, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।